हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Class 10th के चैप्टर नंबर 1 वास्तविक संख्याएं का प्रश्नावली एक दशमलव दो, एक दशमलव एक अगर आप नहीं देखे हैं तो वो प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। और आज हम करेंगे प्रश्नावली एक दशमलव दो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं राकेश कुमार आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसको अभाज्य गुणनखंड करना है और उसके गुणनफल के रूप में लिखना है। तो चलिए वो कैसे लिखना है वो देखते हैं। फर्स्ट है आपका एक सौ चालीस, ठीक है। इसका आपको खंड करना है, वो कैसे करेंगे तो चालीस को खंड, एक सौ चालीस को खंड करेंगे तो दो से सत्तर, फिर दो से पैंतीस, पाँच से सात, ठीक है। ये होगा इसका अभाज्य गुणनखंड। अब इसमें हम क्या देख रहे हैं कि दो हमारे पास दो है, एक पाँच है और एक सात है, तो इसको कैसे लिखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे दो के पावर दो गुने पाँच और गुने सात। ये हो गया अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में कैसे लिखा जाता है, ये हो गया आपका, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है आपके पास एक सौ छप्पन, ठीक है। तो एक सौ छप्पन का भी आप गुणनखंड कर लेंगे तो दो से ये हो जाएगा सात और ये आठ, दो सत्ते चौदह और दो अठे सोलह, फिर दो से करेंगे दो तिया छः, दो नमा अठारह, तीन से करेंगे तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, ठीक है, ये होगा। तो यहाँ पे दो दो है, ठीक है, तो दो के पावर दो लिखेंगे और गुने तीन और गुने तेरह, यानी इस तरह से खंड करना है और जो जितना आए उतना पावर दे करके लिख देना है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में, ठीक है। अब देखिए तीसरा है आपके पास, वो है अड़तीस पच्चीस, अड़तीस पच्चीस, ठीक है। इसको करेंगे हम अड़तीस पच्चीस, ठीक है। अब इसमें देखिए सबसे पहले कितना से लगेगा, तो ये इसको देख लेते हैं। आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह आ पाँच अठारह, ठीक है। तो अठारह है यानी तीन से लग जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, और इसमें का दो तीन चौक बारह, ग्यारह और दो तेरह, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन सते इक्कीस, ठीक है, बाईस होगा, तीन सते इक्कीस और तीन पचे पंद्रह। फिर देखते हैं तीन से लग जाएगा, तीन चौक बारह, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह। अब तीन से नहीं लगेगा, अब पाँच से लगेगा, क्योंकि चार दो छः हो गया, छः पाँच ग्यारह, तो तीन से नहीं लगेगा, पाँच से लगाएंगे, पाँच अठे चालीस, बाकी बचा दो पचा पच्चीस। फिर पाँच से लगाएंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच सते पैंतीस। तो हमारे पास दो आया तीन, दो आया पाँच और एक सत्रह। तो यहाँ हम लिखेंगे दो के पावर, सॉरी तीन के पावर दो गुने पाँच के पावर दो और गुने सत्रह। ये हो गया आपका तीसरा का। चौथा हमारे पास है पाँच हज़ार पाँच, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे वो देखिए, पाँच हज़ार पाँच को फिर खंड करेंगे तो ये दो से नहीं लगेगा ना तीन से लगेगा, पाँच से लगाएंगे। पाँच एकम पाँच, जीरो जीरो, पाँच एकम पाँच, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा, ठीक है। अब जो है क्या करेंगे, चलिए तो अब हम लोग देख रहे हैं कि ये पाँच से अब नहीं लगेगा, तीन से तो लगेगा ही नहीं, चार नहीं होगा, छः सात से देखते हैं लगा करके। तो सात से लगाएंगे तो सात एकम सात, इसमें का तीन बचेगा तो तीस, सात चौक अट्ठाईस बचेगा दो इक्कीस, सात तिरी इक्कीस, ठीक है, सात से हो गया। उसके बाद अब कितना से लगेगा वो देख लेते हैं। सात के बाद ग्यारह, ग्यारह से लगाएंगे तो ग्यारह एकम ग्यारह, हाँ ग्यारह से हो जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, बाकी बचेगा तीन, तो ग्यारह तिहाई तैंतीस, ये हमारे पास आएगा। फाइव सेवन इलेवन और थर्टीन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे five into seven into eleven into thirteen, ठीक है, ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन है आपके पास चौहत्तर उनतीस, ठीक है, पांचवा, पांचवा है चौहत्तर और उनतीस। चलिए इसका भी खंड कर लेते हैं।
तो चौहत्तर और उनतीस का जब हम करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, दो से तो लगेगा नहीं क्योंकि विषम है, तीन से देख लेते हैं, नौ तीन ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, तीन से नहीं लगेगा, पाँच से नहीं लगेगा, सात से देख ले, सात कम सात, सात छः बयालीस, सात से भी नहीं लगेगा, सात से ग्यारह से देख लेते हैं, ग्यारह छः छियासठ, ग्यारह से ग्यारह छः छियासठ तो बचेगा ग्यारह छः चौवालीस, ग्यारह से भी नहीं लगेगा। उसके बाद बारह तेरह, तेरह से देख लेते हैं, तेरह पचे पैंसठ तो बच जाएगा तेरह पचे पैंसठ, नौ यानी कि तेरह छः तेरह सत्ते इक्यानवे, बाकी बचेगा तीन उनचालीस, नहीं तेरह से भी नहीं लगेगा। सत्रह से देखते हैं तो सत्रह, सत्रह चौका अड़सठ, बाकी बचेगा छः, तो बासठ, सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह तिया इक्यावन, चलिए इसमें भाग दे देते हैं, सत्रह तिया इक्यावन तो कितना बासठ है तो कितना बच जाएगा, यानी कि ग्यारह, एक सौ उन्नीस, हाँ सत्रह से लग जाएगा, ठीक है, सत्रह से लग जाएगा, ये हो जाएगा सत्रह चौका अड़सठ, ठीक है, सत्रह चौका अड़सठ, बाकी इसमें से बचेगा कितना छः, तो छः पर दो बासठ हो गया, तो सत्रह तिया इक्यावन, बाकी बच जाएगा कितना इक्यावन, यानी कि बासठ तो ग्यारह यानी कि एक सौ उन्नीस, तो सत्रह सते एक सौ उन्नीस ये आ जाएगा, ठीक है। फिर अब हम देखते हैं सत्रह, उसके बाद सत्रह के बाद उन्नीस से देखिए तो उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस दूना अड़तीस और बाकी यहाँ कितना बच जाएगा पाँच, उन्नीस तिया संतावन, ये हो जाएगा, ठीक है। यानी सत्रह उन्नीस और तेईस, सत्रह उन्नीस और तेईस। तो यही था क्वेश्चन। क्वेश्चन में यही कहा गया था कि अभाज्य गुणनखंड के रूप में जो है इसको लिखिए, ठीक है। निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त कीजिए। तो ये हमारा सब जो है वो अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा गया, ठीक है। कैसे किए वो आप देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, दो नंबर क्वेश्चन है कि पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ गुने एलसीएम। ठीक है, तो जैसा कि देख रहे हैं हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है, फर्स्ट क्वेश्चन वो है छब्बीस और दूसरा है नाइन्टी वन। इसका हम एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करते हैं। ठीक है, तो छब्बीस को हम लोग लिख सकते हैं दो गुने तेरह और इक्यानवे को लिख सकते हैं क्या, तीन गुने कितना लिख सकते हैं, इक्यानवे का खंड अगर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका तेरह सते इक्यानवे। ठीक है, अब हमको एच सी एफ ज्ञात करना है, एच सी एफ। ठीक है, तो एच सी एफ में हम लोग जानते हैं कि जो दोनों में कॉमन होगा वही होगा हमारा एच सी एफ। ठीक है, तो देखिए तेरह इसमें है, तेरह इसमें भी है, तो तेरह हो जाएगा। ठीक है, सात इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, दो इसमें है लेकिन इसमें नहीं है, तो तेरह हमारा हो गया एच सी एफ। अब देखते हैं L C M, L C M. ठीक है, अब L C M, L C M में क्या लिखेंगे, सबसे पहले देख लीजिए कि आपके पास कौन कौन सी संख्या है। दो है, तेरह है और सात है। ठीक है, तो दो तो होगा ही एक, ठीक है, क्योंकि एलसीएम में जो सबसे ज़्यादा पावर वाला होता है उसी को लेते हैं। तो दो हमारे पास एक ही है तो एक दो हो गया, उसके बाद सात एक है और तेरह दो है, तो दोनों जगह एक एक है, दोनों जगह क्या है, एक एक है, तो एक लेंगे यहाँ से। ठीक है, अब इसको गुना कर लीजिए तो ये हो गया कितना, सात दूना चौदह। ठीक है, और गुना करेंगे तो हो गया तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे दूना कितना हो जाएगा, एक सौ बेरासी, एक सौ बेरासी, ये हमारा हो गया क्या, एलसीएम। ठीक है, अब यहाँ क्वेश्चन में कहा गया है कि संख्याओं का गुणनफल, यानी इसका इसका गुणनफल, दो संख्या जो दिया हुआ है ये दोनों का गुणनफल जो है वो एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर होगा, होना चाहिए। ठीक है, जैसे आप जानते होंगे कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एचसीएफ गुने एलसीएम, ये फार्मूला होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या और बराबर एचसीएफ गुने एलसीएम। तो चलिए दोनों करके देखते हैं। पहली संख्या है छब्बीस और गुने दूसरी संख्या है नाइन्टी वन और बराबर एचसीएफ है तेरह और गुने एलसीएम है एक सौ बेरासी। चलिए दोनों को गुना कर लेते हैं। तो जब आप इसको गुना कीजिएगा तो कितना होगा, नाइन्टी वन में गुना करेंगे ट्वेंटी सिक्स से। ठीक है, तो जब गुना करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स नौ छः चौवन और ये दो और नौ दूना अठारह, यानी सिक्स सिक्स और ये तीन और ये दो, यानी तेईस छियासठ, ये हमारा आ जाएगा तेईस छियासठ। ठीक है, और इसको गुना कीजिए तो तेरह दूना छब्बीस हासिल दो। ठीक है, ये हो गया आपका। उसके बाद उसके बाद तेरह अठे एक सौ चार और दो एक सौ छः, हासिल दस हो गया, और तेरह और दस तेईस, ठीक है। तो आर एच एस और बराबर क्या हो गया, L H S, sorry L H S बराबर R H S, R H S, ठीक है। तो जो हमारा क्वेश्चन में कहा गया है कि इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणे एल सी एम। तो दो संख्या, पहली संख्या हो गया हमारा छब्बीस और दूसरा संख्या इक्यानवे, और ये दोनों का एल सी एम और एच सी एफ का गुना करने के बाद दोनों बराबर है कि नहीं, तो यहाँ क्या है, दोनों बराबर है, ठीक है। अब देखेंगे दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपके पास है पाँच सौ दस और नाइन्टी टू, ठीक है, ये है, इसका भी आप खंड कर लीजिए। तो खंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे कर लेते हैं पाँच सौ दस, दो से करेंगे तो दो दूना चार, दो पंचे दस, दो पंचे दस, ठीक है। अब ये हो जाएगा दो से तीन से, तो तीन अठे चौबीस, तीन पचे पंद्रह, फिर तीन से नहीं लगेगा, अब लगेगा पाँच से, सत्रह पचे पचासी, तो आ गया कितना, दो गुने तीन गुने पाँच गुने सत्रह, ठीक है। अब नाइन्टी टू का कर लीजिए, तो नाइन्टी टू का जब हम करेंगे दो से, दो चौक आठ, दो छक बारह, फिर दो से करेंगे तो होगा तेईस, तो ये हो गया दो गुने दो गुने तेईस, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, गुणनखंड हो गया। अब हम निकालेंगे H C F, H C F, तो जो दोनों में कॉमन है वो देख लीजिए, यहाँ दो है, यहाँ भी दो है, तो दो हो गया। अब देखिए इसमें दो है लेकिन इसमें नहीं है, इसमें तीन है लेकिन इसमें नहीं है, और बाकी कोई मिल नहीं रहा है, तो एच सी एफ क्या हो गया, दो ही हो गया। L C M, L C M देखिए दो तो होगा, कहीं भी रहे, दो एक है, और यहाँ देखिए तीन भी है, उसके बाद पाँच है, सत्रह है और तेईस है, सब नया नया संख्या है। नया कहने का मतलब कि सब अलग अलग है, दो है, तीन है, पाँच है, सत्रह है और तेईस है, इस सबको गुना कर देंगे, ठीक है। तो जब ये दोनों को ये सबको गुना करेंगे तो क्या होगा इसे देख लीजिए, ये पाँच दूना दस हो जाएगा, दस तिहाई तीस, सत्रह तिहाई इक्यावन, पाँच सौ दस, ठीक है, पाँच सौ दस, पाँच सौ दस में सत्ताईस से गुना कीजिए तो कितना आता है, पाँच सौ दस में गुना करेंगे सत्ताईस से, तो ये हो गया जीरो, सत्ताईस के साथ हासिल दो, और, और उसके बाद ये हो जाएगा आपका सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस, तीन दस और तीन तेरह, एक सौ पैंतीस, ठीक है। यानी सत्ताईस में जीरो से किए तो जीरो, सत्ताईस से कम सत्ताईस हासिल दो, और सत्ताईस पंचे हो गया एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस है दो, एक सौ सैंतीस, यानी कि हमारा एलसीएम आएगा तेरह सात सौ सत्तर, तेरह सात सौ सत्तर, ठीक है। एलसीएम कितना आ जाएगा, तेरह सात सौ सत्तर। अब हम क्या करेंगे, एक मिनट गुना करके सही गुना हुआ है ना, यहाँ पे सत्ताईस नहीं, यहाँ पे मिस हो रहा है, यहाँ पे तेईस होगा, क्या होगा, तेईस होगा, ठीक है। यहाँ तेईस है, यहाँ तेईस होगा। तो अब देख लीजिए यहाँ पे तेईस से गुना करेंगे तो हो गया जीरो, तेईस का तीन, ठीक है, और उसके बाद ये हो गया तेईस में पाँच से गुना करेंगे पंद्रह और दस एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह और दो, एक सौ पंद्रह और दो कितना हो जाएगा, एक सौ सत्रह। चलिए तो यहाँ पे गुना करेंगे, ठीक है। और एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे दो तो है लेकिन ज़्यादा यहाँ है, दो के पावर दो, ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा है दो के पावर दो, तो हम दो के पावर दो लेंगे, ठीक है। तो अब हमारे पास टोटल जब गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा तेईस चार सौ साठ, ठीक है, ये हमारा एलसीएम आ जाएगा। अब हम करेंगे पहली संख्या गुने दूसरी संख्या और उसके बाद बराबर में एच सी एफ गुने एल सी एल सी एम, ठीक है। तो पहली संख्या हमारा है पाँच सौ दस और गुने दूसरी संख्या है कितना, नाइन्टी टू और बराबर एच सी एफ है हमारे पास दो और गुने एल सी एम है तेईस चार सौ साठ, ठीक है। तो जब आप ये दोनों को गुना कीजिएगा तो ये भी दोनों क्या होगा, बराबर आ जाएगा। दोनों को जब हम गुना करेंगे तो कितना, जितना इधर आएगा उतना ही इधर भी आएगा, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन। तो तीसरा क्वेश्चन है आपके पास तीन सौ छत्तीस और चौवन, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन आपके पास है तीन सौ छत्तीस और उसके बाद चौवन। चलिए इसका एच सी एफ ज्ञात करते हैं। तो तीन सौ छत्तीस का खंड करेंगे, दो से दो एकम दो, दो छक बारह, दो अठे सोलह, फिर दो से करेंगे तो आठ चार, दो से करेंगे तो चार दो, फिर दो से करेंगे इक्कीस, तीन से करेंगे तीन सते इक्कीस, ठीक है। तो हमारे पास दो कितना आया, चार, यानी दो के पावर चार लिख सकते हैं और गुना तीन और गुना सात, ठीक है। चौवन का कर लीजिए, चौवन के जब हम करेंगे दो से तो ये हो गया सत्ताईस, फिर तीन से करेंगे तो हो जाएगा तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से तीन, ठीक है। तो दो गुने तीन के पावर तीन, ठीक है, ये होगा। यहाँ से जब हम एच सी एफ निकालेंगे तो जो दोनों में कॉमन होगा, तो यहाँ देखिए जो, और इसमें हम लोग सबसे कम पावर वाला लेते हैं, तो देखिए दो यहाँ एक है और यहाँ चार है, तो सबसे कम कौन है, ये है, तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे तीन तीन गो है और यहाँ पे एक ही है, तो एक वाला लिखेंगे। तो हमारा एच सी एफ आ गया कितना, छः, ठीक है। और एल सी एम, तो एल सी एम में सबसे अधिक पावर वाला लिखते हैं, तो दो का सबसे ज़्यादा पावर चार है, तो दो के पावर चार गुने तीन का सबसे ज़्यादा तीन के पावर तीन और गुने कितना, सात। अब सबको गुना कर लीजिए, ये गुना कर लीजिए ये सब, ये सब का। और फिर कीजिए ए गुने बराबर एल सी एम गुने एच सी एफ या एच सी एफ गुने एल सी एम। अब इसमें कीजिएगा तीन सौ छत्तीस और गुने चौवन और बराबर ये छः और गुने ये जो आएगा आपका यहाँ पे एल सी एम का जो वैल्यू आएगा, ठीक है, वो लिख दीजिएगा और दोनों को गुना कीजिएगा तो ये भी दोनों क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है आपके पास कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए, ठीक है। अभाज्य गुणनखंड विधि से क्या करेंगे, एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करेंगे। वो कैसे करते हैं सो देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है आपके पास बारह पंद्रह इक्कीस, बारह पंद्रह और इक्कीस, ठीक है। बारह को क्या लिख सकते हैं, दो गुने दो गुने तीन, और पंद्रह को क्या लिख सकते हैं, तीन गुने पाँच, इक्कीस को क्या लिख सकते हैं, तीन गुने सात, ठीक है, ये लिख सकते हैं। अब यहाँ आप देख रहे हैं कि इसमें दो दो है, तीन एक है, ठीक है, तो इसको हम पावर में चेंज कर दिए। अब हमको निकालना है एच सी एफ, तो क्या बताए हैं, जो तीनों में कॉमन होगा उसी को लिखेंगे। यहाँ दो है नहीं है, यहाँ दो है नहीं है, यहाँ भी दो है लेकिन सब में नहीं है, ठीक है। तो सब में जब कॉमन नहीं है, तीन देख लीजिए, तीन इसमें है, इसमें है, इसमें भी है, ठीक है, तो तीन हो जाएगा। तो तीन जो है इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो तीन हो जाएगा हमारा एच सी एफ। सात देखिए किसी में नहीं है, यानी जो तीनों में कॉमन हो उसी को हम लोग एच सी एफ लेंगे, ठीक है। चलिए तो एच सी एफ निकल गया। अब एल सी एम देख लीजिए, एल सी एम, ठीक है, इसी का एल सी एम तो क्या होगा, दो है हमारे पास, तीन है, पाँच है और सात है, तो सबसे ज़्यादा दो पावर वाला ले लेंगे तो दो के पावर दो गुने, उसके बाद तीन देख लीजिए, तीन सब जगह एक एक है तो चलिए एक तीन हो गया, उसके बाद पाँच और उसके बाद सात, ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ से जो है वो आपका क्या हो जाएगा, गुना कर लीजिए, तो दो दूना चार, चार तिहाई बारह, बारह पंचे साठ, साठ में सात से गुना करेंगे तो सात छः बयालीस यानी कि चार सौ बीस। ये हमारा हो गया एलसीएम क्वेश्चन एक का। अब क्वेश्चन दो देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए, दो में है आपका सत्रह, तेईस और उनतीस। तो ये जो तीन संख्या आप देख रहे हैं ये इसका गुणनखंड जो है वो नहीं होगा, ठीक है। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये तीनों जो है वो अभाज्य संख्या है। तो हम लोग जानते हैं कि अभाज्य संख्या में एक से हो लगता है भाग और उसी संख्या से, फिर इसमें भी होएगा एक से और उसी संख्या से, और इसमें भी एक से और उसी संख्या से, ये तीनों अभाज्य संख्या है। तो इसका एच सी एफ जो हो जाएगा वो होगा, तीनों में एक कॉमन है, तीनों में क्या है, एक कॉमन है, तो एच सी एफ क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। और L C M, L C M क्या हो जाएगा, तो सबको गुना कर लेंगे, सत्रह, तेईस और उनतीस, सत्रह, तेईस और उनतीस, ठीक है। जब आप इसको गुना कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास वो होगा ग्यारह उनचालीस, ठीक है, ये हो जाएगा इसका एलसीएम। अब देख लेते हैं तीसरा क्वेश्चन आठ नौ पच्चीस, ये देखिए तीसरा क्वेश्चन है आपके पास आठ नौ पच्चीस। तीसरा क्वेश्चन है आठ, ठीक है, उसके बाद नौ और पच्चीस। आठ को लिख सकते हैं दो गुने दो गुने दो, इसको लिख सकते हैं तीन गुने तीन, इसको लिख सकते हैं पाँच गुने पाँच। अब आप देखिए एच सी एफ जब आप निकालेंगे, ठीक है, तो तीनों में कोई कॉमन नहीं है, लेकिन एक तो सब में रहता है कॉमन, ठीक है, तो एक लिख सकते हैं, तो एक हो गया इसका एच सी एफ, ठीक है। और एल सी एम की बात की जाए तो क्या हो जाएगा, दो सबसे ज़्यादा यहाँ है, दो के पावर तीन, उसके बाद तीन के पावर दो और पाँच के पावर दो, तो दो सबसे ज़्यादा पावर यहाँ हो गया दो के पावर तीन, उसके बाद तीन के पावर दो और पाँच के पावर दो। अब इसको गुना कीजिए, इसको गुना कीजिएगा तो कितना होगा आठ, और इसको कीजिएगा तो नौ, ठीक है, तो ये आठ नौ गुना कीजिएगा तो आठ नौ बहत्तर, और बहत्तर में कितना से पच्चीस से गुना कर दिए, यानी सबको जब हम गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा कितना अट्ठारह सौ, ठीक है। ये गुना, ये आठ हुआ गुने ये नौ और ये क्या पच्चीस, ठीक है, तो पच्चीस अठे दो सौ, ठीक है, पच्चीस अठे कितना हुआ दो सौ और दो सौ नमा अठारह सौ, ठीक है, दो सौ नमा कितना हो गया अठारह सौ, तो एलसीएम क्या हो गया अठारह सौ हो गया, ठीक है। तो अब हम लोग जो देखेंगे वो चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अब देखेंगे चौथा नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर क्वेश्चन है कि एच सी एफ तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन का एच सी एफ दिया हुआ है नौ, तो एल सी एम ज्ञात करना है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पहली संख्या यानी कि ए और दूसरी संख्या बी बराबर होता है एच सी एफ गुने एल सी एम, ठीक है। ये फार्मूला आप याद रखेंगे क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण फार्मूला है और इससे एक क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछा जाता है, ठीक है, एक से दो क्वेश्चन। तो पहली संख्या हमारे पास कितना है वो है तीन सौ छः, दूसरी संख्या है छः सौ सत्तावन बराबर एच सी एफ दिया हुआ है नौ और एल सी एम ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि नौ गुना में है, इस तरफ आ गया तो भाग में हो जाएगा, तो तीन सौ छः गुने छः सौ सत्तावन अब बटा में क्या नौ और बराबर एल सी एम। अब नौ से इसको काट दीजिए, तो नौ से काटिएगा तो नौ तिहाई सत्ताईस और नौ चौक छत्तीस, नौ तिहाई नौ तिहाई सत्ताईस और नौ चौक छत्तीस, तो आपके पास आ गया चौंतीस गुने छः सौ सत्तावन बराबर क्या एल सी एम, ठीक। एल सी एम बराबर ये दोनों को गुना कर दीजिए, जब ये दोनों को आप करेंगे गुना तो कितना आ जाएगा, गुना करके देख लीजिए, ठीक है। ये दोनों को गुना कीजिएगा वही आपका आंसर आ जाएगा। तो जब इसको गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा बाईस तीन सौ अड़तीस, ठीक है, ये हो जाएगा एल सी एम, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा।